नमस्कार आप देख रहे हैं Online News India और मैं हूँ आपके साथ मुन्मुन रह्माण अक्षे कुमार को BJP की चापलूसी करना जरा भी काम नहीं आया दोस्तों वो कैसे वो हम इस खबर में आपको बताएंगे हमेशा BJP सरकार की हां मेहां मिलाते रहे हैं अक्षे कुमार मोदी सरकार का समर्थन करते हैं तभी तो उन्हें 2014 के बाद से महगाई और बढ़ते दाम पेट्रोल के और तमाम चीजों के बढ़ते दाम आसमान चुटे दाम नहीं दिखते हैं जिदिखता है तो सरफ मोदी सरकार का विखास जो कि असल में कुछ है ही नहीं अक्षे कुमार को लगता है कि बीजे पी की वो चापलूसी करेंगे और उनका काम ऐसी चलता रहेगा लेकिन नहीं अक्षे कुमार को बीजे पी की चापलूसी करना भारी पड़ गया है बीजेपी के नेता अक्षे कुमार पर अक्षे कुमार के फिल्म राम सेतू को ले करके केस दर्ज कर सकते हैं खबर आपको उताते हैं पूरा विवाद क्या है जागरन की ख़वर है ख़वर में लिखा है अक्षे कुमार की फिल्म राम सेतू रिलीस से पहले ही विवादों में फस गई है बीजेपी नेता और सांसद सुबरमन्यम स्वामी ने ट्विट कर बताया कि फिल्म में गलत तर्थे दिखाने के लिए केस दर्ज करने वाले हैं तो देखा आपने अक्षे कुमार जो मोदी सरकार का खुलकर समटन करते आए हैं खुलकर उनको लेकर बोलते आए हैं इसी को लेकर के जो लोग हैं वो भी कहते हैं कि अक्षे कुमार मोदी सवाठक है, मोदी भक्त है लेकिन फिर भी ये चापलूसी करना उनका काम नहीं आया क्योंकि उनकी फिल्म अब विवादों में फस्ति नजर आ रही है एक के बाद एक फिल्म वो रिलीस कर रहे हैं और एक के बाद एक नया विवाद खड़ा हो रहा है कभी पृतिवी राज को लेकर के, कभी राम सेतु को लेकर के और राम सेतु को लेकर के अब बीजेपी के नेता ही अक्षे कुमार को आँख दिखाने लगे हैं खबर देखिया सूपरस्टार अक्षे कुमार के दिन लगता है अच्छे नहीं चल रहे हैं एक तरफ तो बच्चन पांडे और समराज पृत्विराज समेट लगातार उनकी फिल्म फ्लॉप हो रही है दूसरी तरफ जो रिलीस को तयार है उन पर अभी से विवाद शुरू हो दोस्तों कि पृत्विराज समराज पृत्विराज जो उनकी मूवी थी इससे पहले वाली उसको लेकर भी ऐसा ही विवाद हुआ था कंटेंट को लेकर के लोगों ने कहा था कि अक्षे कुमार ने अपने फिल्म पृत तरीके से पेश किया गया है जिसके बाद वो भी पू राम सेतु में गलत धारना पेश की है जिसने राम सेतु की इमेज को काफी नुकसान पहुचा है मेरे अधिवक्ता सत्य सबरवाल इस पूरे मामले को देख रहे हैं उनका ट्विट भी आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं वो कह रहे हैं कि मैं अक्षे कुमार के खलाप क कर णा क्योंकि इनों ने जो फिल्म है राम सेतु उसमें गलत धारना पेश की है गलत तरीके से चीजों को दिखाया और यहीं सेम इलिगेशन अक्षे कुमार पर प्रित्वी राच को ले कर लगे थे कि उन्होंने प्रित्वी राच की को जो उन्होंने बायोफिक बनाई है उसमें कहीं तक्षे उसे छेड़कानी की गई है, कहीं चीजों को बड़ा चड़ा कर दिखाया गया है। पोस्टर पर फिल्म की रिलीस डेट इस सार दिवाली लिखी गई थी, फिलहाल तो अक्षे कुमार अपने फिल्म रक्षा बंदन के प्रमोशन में बिजी है। ट्रोल किया था, तरह तरह की बाते की गई थी, आपको बताते हैं हम क्या क्या किस किस ने कहा। इराम सेतु के पोस्टर से आपत्ती हो गई, लोगों को इस पोस्टर का लॉजिक समझ नहीं आ रहा। यूजर का कहना है कि क्यों अक्षे ने मशाल पकड़ी है, जबकि जैकलीन की तरह असानी से टॉच का इस्तिमाल किया जा सकता है। इस पोस्टर पर लोग चुटकी ले रहे हैं। यूजर ने लिखा जैकलीन के पास बैटरी से ओपरेटर होने वाला टॉच है। तब भी अक्षे मशाल लेकर चल रहे हैं, यह तस्वीर डायरेक्शन की बारिकियां को बताती है। दूसरा एक शक्स इसी पोस्टर को लेकर चुटकी लेते हुए लिखता है, सिर्फ बॉलीवुड में ऐसा देखा जा सकता है, जहां एक एक एक्टर के हाप में मशाल है और दूसरे के पास बैटरी वाला टॉच है। लोगों का रियाक्शन क्या बदलता है। पहले पोस्टर आया, उसके बाद लोगों ने पोस्टर के खिल्ली उडानी शुरू कर दी, लोगों ने कहा कि इसमें जो है लॉजिक पूरी तरीके से मर चुका है, कोई लॉजिक इसमें नजर नहीं आ रहा है। और अब जो बीज पीसे, वो कह रहे हैं कि मैं अक्षिकुमार के खलाफ कोट में केस करूँगा, क्योंकि वो चीजों को गलत तरीके से पेश करने हैं, फिल्म में, आखिरकार अक्षिकुमार पर एक के बाद एक आरोप क्यों लग रहे हैं, प्रित्वी राज फिल्म को लेकर भी इसी तरह के आरोप लगे थे कि उन्होंने छेडखानी किये तथ्यों से, यूजर्स ने कहीं लोगों ने दावा किया था, ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर की प्रित्वी राज मूवी में, अक्षिकुमार ने कहीं चीजों को बड़ा चड़ा कर दिखाया, बलकि ऐसा कुछ है ही नही हम आपको एक बार बता देते हैं कि प्रित्वी राज को लेकर क्या-क्या विवाद हुआ था, किस की सतरा की चुनौतियां प्रित्वी राज में जहली थी, हम आपको एक बार बता देते हैं आपको बताते हैं कि प्रित्वी राज को लेकर के किस तरीके के बयान बाजी हुई थी, प्रित्वी राज को दिली हाई कोट का रुख भी करना पड़ा, फिल्म को, जिसके बाद उसका टाइटल चेंज कर दिया गया, इसमें गुजर समुदाय का दावा था, कि प्रित्वी समराज कर दिया, समराठ हटाकर के, ये خबर देखिए, करनी सेना ने किये फिल्म का टाइटल बदलने की मांग, करनी सेना और् गुर्जर समुधाय दोनों सामने आ गए थे, और दोनों का दावा था, कि नहीं, वो हमारे समुदाय से हैं, और दूसरा कहता कि नहीं, वो हमा करेंगे हाला कि करने से ना कि इस धंकी के बाद फिल्म के मेकर्स ने अक्षिक कुमार की पृत्विराज का नाम बदल कर समराच करना पड़ा वही गूजर समुदाय को भी फिल्म की गोशना के बाद से गूजर समुदाय भी अलग-अलग तरीके के दावे कर रही थी उन्होंन का विरोध करेंगे फिल्म को रिलीज नहीं होने देंगे एक न्यूस पॉर्टल में बात्चित में महासभा के राजिस्थान प्रदेश अध्यक्ष मनीश ने दावा किया तक उन्होंने एतिहासिक सबूतों के साथ फिल्म के मेकर्स से मुलाकात की थी लेकिन मेकर्स ने उन पर फोड़ दिया कि वो अपने विवादों के चलते और आपको याद होगा कि इससे पहले एक तंबाकों का एड़ बहुत वायरन हुआ था जिसमें अक्ष्यकुमार की बहुत खिल्ली उड़ी थी जो फैंस थे उनके उनसे सवाल पूछ लगे थे कि आपने ये विग्याप करते हैं और इस तरह के विग्यापन जो है उनकी नजर में आये हैं फैंस ने उनको काफी ट्रोल किया है और उसके बाद वो अलग-अलग राय अपनी देते हैं तमाम राजमदी की बुद्धों पर अपनी राय देते हैं जिसको लेकर के हैं फिल्म जो है फ्लॉप हो गई त तो देखा आपने दोस्तों कुल मिला कर ये बात है कि आप चाहे कितनी भी चाप्रूसी करें लेकिन जब आप गलती करेंगे तथ्यों से छेड़चार करेंगे तो सभी को नराजगी होगी और सभी इस पर बोलेंगे और बीजेपी सांसत सुबर्मनम स्वामी भी इस बात को को लेकर बोल रहे हैं अब कि राम सेतु में आपने गलत धाना से चीज़ जो है वो पेश की हैं जिसको चलते वो सुप्री कोट का दरवाजा खट खटाएंगे इससे पहले भी उनकी प्रित्विराज फिल्म कोट जा चुकी है दिली हाई कोट और अब दुबारा से राम सेत प्रिकेशन आप तक सीधा पौट सके